लालू प्रसाद यादव हो या तेजस्वी यादव, अगर यादवों के लिए कोई वन मैन आर्मी है बिहार में तो वो केवल और केवल लालू यादव और तेजस्वी यादव। इस वक्त पर तेजस्वी से बड़ा एक्टिव यादवों का नेता बिहार में कोई नहीं है। पप्पू यादव है, तमाम कई दूसरे यादव नेता हैं, लेकिन यादव मानता है कि केवल तेजस्वी यादव ही उसके लिए वन मैन आर्मी है। अब क्यों? तो इसका प्रमाण है कि पप्पू यादव यादवों के सामने खड़े होकर मंच से मानो भावुक होकर कहते हैं कि हमको सबसे ज्यादा डर लगता है तो केवल यादवों से, अपने लोगों से लगता है, क्योंकि पप्पू यादव को पता है कि चाहे आप कितना भी रुपया बांट दीजिए, आप गरीबों का कितना भी मदद कर दीजिए, लेकिन चुनाव के वक्त पर यादव को सामने केवल दिखता है तेजस्वी यादव, लालू प्रसाद यादव और राष्ट्रीय जनता दल का लालटेन चुनाव चिन्ह। अब हम इस पर चर्चा क्यों कर रहे हैं? तो चर्चा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि तेजस्वी यादव के बारे में कहा जा रहा है कि लालू प्रसाद यादव के तरह तेजस्वी यादव भी अपने आप को यादवों के लिए सबसे बड़ा चेहरा बिहार में बना चुके हैं, उनसे बड़ा कोई नहीं, मतलब कि लालू यादव जैसा पकड़ वो बना चुके हैं। अब क्यों? तो लालू प्रसाद यादव के जैसे ही राजनीति का तरीका, लालू यादव के जैसे ही तेजस्वी यादव के पास एक प्रकार का राजनीति करने का धीरे-धीरे उनके अंदर सलीका आ गया, उस प्रकार की रणनीति उन्होंने अपनाया और इन तमाम चीजों पर आगे बातचीत करेंगे जिसके कारण तेजस्वी यादव से बड़ा यादव नेता इस वक्त पर बिहार में कोई नहीं है। आगे बातचीत करने से पहले हमारा परिचय और नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। यादवों को लेकर लालू यादव ने कभी कहा था कि यादव कभी टूटने वाला है क्या? एकदम सही बात है कि यादव चाहे जो हो जाए, लेकिन वो कभी तेजस्वी यादव, लालू यादव को छोड़ेगा नहीं। अब इसका प्रमाण है, प्रमाण क्या है? तो पप्पू यादव मान लीजिए कि यादवों के नेता हैं, पप्पू यादव भी तो जाति से यादव हैं, वो भी तो पूरे बिहार में घूमकर गरीबों को पैसा बांटते हैं, मदद करते हैं, कोई जरूरत रहती है तो कुछ भी होता है तो पप्पू यादव जाकर वहां पर परिवार के साथ खड़े होते हैं। तेजस्वी तो ऐसा भी नहीं करते, लेकिन फिर भी पप्पू यादव इस बात को खुद से मानते हैं कि सबसे ज्यादा डर उनको यादवों से है, क्योंकि दूसरा जात तो उनको अपना मान लेगा, लेकिन यादव उनको अपना कभी नहीं मानेगा। और यह पावर दिखाता है तेजस्वी यादव का, यह छाप दिखाता है तेजस्वी यादव का कि तेजस्वी यादव का प्रभाव यादवों पर किस कदर हो चुका है।
मतलब कि लालू यादव के बाद अगर यादवों के लिए कोई बिहार में वन मैन आर्मी बनकर खड़ा हुआ है तो वो है तेजस्वी यादव। अब रणनीति पर आइए। सबसे पहली बात, तेजस्वी यादव सत्ता में आते हैं। सत्ता में आने के बाद आरक्षण के दायरे को बढ़ाया जाता है, जिसके बाद पिछड़ा अति पिछड़ा की राजनीति तेज होती है। मतलब कि लालू प्रसाद यादव जो राजनीति करते थे उस राजनीति को बल मिलता है। इसके बाद क्या होता है तो तेजस्वी यादव सत्ता में है, जो हिंदू पर्वों की छुट्टियां हैं उसको काटा गया। मतलब कि एक बार फिर से शायद तेजस्वी यादव के मन में ऐसा हो कि तेजस्वी यादव बिहार के मुसलमानों को खुश करना चाहते हो, तो यह भी राजनीति ठीक लालू प्रसाद यादव वाली। हालांकि हम विशेष तौर पर यादवों पर चर्चा कर रहे हैं। अब यादव समझिए क्यों उसके पास रामकृपाल यादव, नित्यानंद राय, पप्पू यादव जैसे तमाम दूसरे यादव नेता हैं, बड़े नेता हैं, जिनका एक नाम है, कद है, लेकिन उसके बावजूद वो स्वीकार नहीं करता, क्योंकि उसके मन में यह बात बैठा हुआ है कि लालू प्रसाद यादव ने यादवों को बैठना सिखाया, लालू प्रसाद यादव ने यादवों को बोलना सिखाया, और जब लालू प्रसाद यादव ने इतना कुछ किया तो यादव किसी और के साथ कैसे जाएगा। फिलहाल बिहार की राजनीति में अगर यादवों का कोई इकलौता राजा पहले था तो वो लालू प्रसाद यादव थे, और मौजूदा वक्त पर कोई इकलौता राजा है बिहार की राजनीति में यादवों का, तो तेजस्वी यादव साबित कर चुके हैं कि वही यादवों के इकलौते राजा इस वक्त पर बिहार की राजनीति में है। फिलहाल बीजेपी इस कोशिश में है कि यादव वोटरों को थोड़ा बहुत भी काटा जाए, लेकिन यह सब कुछ कितना संभव होगा आगे आने वाला वक्त बताएगा। और कैसे तेजस्वी बिहार के यादवों के सबसे बड़े नेता बन चुके हैं और अब उनके सामने कोई दूसरा यादव टिकने वाला नहीं है। हमने सब कुछ आपको बताया है, आपकी क्या इस पर राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।